हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer Classes में। गणित की उपचारात्मक शिक्षण कार्य पुस्तिका कक्षा नौ को हम हल कर रहे थे, तो हमने बहुपद का टॉपिक पूरा कर लिया था। आज इस वीडियो में हम देखेंगे इस कार्य पुस्तिका का आकलन प्रपत्र, बहुपद का आकलन प्रपत्र। ये है बहुपद का आकलन प्रपत्र, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा, लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसाई मत कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे अगले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। देखिए खंड ए का खंड बी से मिलान करना है। यहाँ पर चर राशियाँ दी हैं, तो कौन कौन सी चर राशियाँ हैं पहले में देखिए। चर राशियाँ क्या होंगी, एक्स वाई जेड क ख पी क्यू इत्यादि। तो मैंने मिलान कर रखा है। दूसरा तीन एक्स पाँच गुणा एक्स गुणा वाई गुणा जेड फिर माइनस के छः पी, ये क्या है तो एक पदी व्यंजक है, तो इसको आपको यहाँ से मिलान करना है एक पदी से। फिर है दो माइनस नौ सात पाई तीन बटे पाँच और आठ, ये क्या है अचर राशियाँ हैं, इनको मिलान करना है अचर राशि से। फिर चौथा है दो एक्स प्लस तीन वाई चार पी प्लस पाँच क्यू सात ए माइनस पाँच बी, तो ये क्या है तो ये द्विपद है। क्या है द्विपद, दो पद है। फिर अगला है चार एक्स गुणा पाँच वाई, ये क्या है तो चार एक्स गुणा पाँच वाई, इसका मान क्या हो जाएगा चार पंजे बीस, तो बीस एक्स वाई, ये बीस एक्स वाई हो जाएगा। ठीक है, इसको आपको क्या करना है बीस एक्स वाई कर लिया। आगे बढ़ते हैं, छठे को देखिए। छठा है माइनस छः पी क्यू प्लस छः पी क्यू। तो देखिए एक संख्या प्लस की और एक माइनस की है, दोनों समान प्लस माइनस होता है तो क्या होता है उसका मान जीरो हो जाता है, तो इसको जीरो से मिलान कर लेना है आपको। अगला है चौदह ए बी भागित सात ए। अब देखिए भाग सात ए का भाग लगाना तो ए से ए कट जाएगा और सात एकम सात, सात दूनी चौदह, तो क्या बचेगा दो बी, ये दो बी से मिलान कर लेना है। यहाँ तक हो गया आपका। अब देखिए सात तक हो गया, आठवें पे देखते हैं। आठवां क्या है ए प्लस बी का whole square. A plus B का होल स्क्वायर आपको पता है सर्वसमिका याद करनी है, तो A square plus two A B plus B square, इसको मिलान करना है। इसके बाद देखिए एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः, एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस छः, ये क्या है तो ये त्रिपद है, तो इसको त्रिपद से मिलान कीजिए। ठीक है, आगे देखिए दसवां, दसवां है फोर पी ब्रैकेट में है three A minus five B. अब इसको क्या करना है तो चार पी का गुणा बारी बारी से दोनों के साथ होगा, चार तिया बारह, बारह और ए पी माइनस चार पंजे बीस पी बी, तो ये कहाँ लिखा है देखिए ये है, यहाँ पर मैच कर देना बारह पी ए माइनस बीस पी बी। अब देखिए ग्यारहवा, ग्यारहवें में क्या है नौ एक्स माइनस वाई भागित एक्स माइनस वाई, तो एक्स वाई से X Y X minus Y X minus Y से कट जाएगा तो बचेगा नौ, तो ये इसको नौ से मिलान कर देना है। तो ये आपका मैच करने वाले हो गए हैं। देखिए आपको समझ में आ गए हों तो अच्छी बात है, नहीं तो आप वीडियो को वापस देख सकते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो है, चार वाई स्क्वायर में से माइनस के चार वाई स्क्वायर घटाने पर क्या प्राप्त होगा? ठीक है, अब घटाना है तो ये नहीं कि एक प्लस है एक माइनस है, आपको घटाना है। ठीक है, तो चार वाई स्क्वायर माइनस माइनस के चार वाई स्क्वायर। अब देखिए क्या होगा, कोष्टक के बाहर माइनस होता है तो अंदर के चिन्ह बदल जाते हैं, यानी माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। तो चार वाई स्क्वायर और चार वाई स्क्वायर कितना हो जाएगा, आठ वाई स्क्वायर। तो इसका उत्तर हो जाएगा स आठ वाई स्क्वायर। सिर्फ नकल नहीं करनी है, आकलन प्रपत्र है तो सीखना भी है आपको। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, व्यंजक पाँच एक्स माइनस सात वाई माइनस आठ जेड में वाई का गुणांक है। अब वाई का गुणांक क्या होगा, माइनस के सात। कहाँ लिखा है, ब में, क्योंकि वाई के साथ क्या है, माइनस के सात है। आगे देखिए चौथा है, व्यंजक आठ एक्स की घात पाँच माइनस सात एक्स की घात तीन प्लस तीन एक्स की घात चार प्लस छः में एक्स की उच्चतम घात है। अब सबसे उच्चतम देखिए एक्स के साथ क्या है, पाँच घात है, तो इसका उत्तर हो जाएगा पाँच, एक्स की घात पाँच सबसे बड़ा है। आगे देखिए पांचवा है, व्यंजक सात एक्स प्लस पाँच वाई प्लस चार एक्स माइनस पाँच वाई, इसका योग होगा। अब इसको जोड़ेंगे, क्या होगा इसका उत्तर, इसका उत्तर हो जाएगा ब, ग्यारह एक्स हो जाएगा। कैसे कि ये प्लस के पाँच वाई से माइनस के पाँच वाई कट जाएगा, ठीक है, एक प्लस एक माइनस है, और सात एक्स और चार एक्स कितना हो गया, ग्यारह एक्स, ब उत्तर आ जाएगा। आगे देखिए सजातीय पदों को छांट कर उनको पात्रों में रखिए। अब कैसे करेंगे देखो, सजातीय यानी कि एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर होना चाहिए, एक्स स्क्वायर के साथ वाई है तो वो भी होना चाहिए। तो आपको इस तरह इनको अलग अलग रखना है। कैसे करोगे देखो, एक्स स्क्वायर वाई है, एक्स स्क्वायर वाई को एक बार रख लो, फिर माइनस के दो एक्स वाई स्क्वायर, अब ये दोनों अलग हो गए, एक्स सिंगल है और वाई स्क्वायर है तो इसको अलग रख दिया यहाँ पर। फिर चार एक्स स्क्वायर वाई, अब देखिए एक्स स्क्वायर वाई यहाँ पर भी था और यहाँ पर भी था तो इसको यहाँ रखना है। फिर चार जेड एक्स स्क्वायर ये अलग रखिए, माइनस के एक्स स्क्वायर वाई, फिर से एक्स स्क्वायर वाई आ गया, फिर माइनस तीन एक्स वाई स्क्वायर तो इसको यहाँ रखेंगे, माइनस के दो एक्स स्क्वायर जेड तो इसको यहाँ रख देंगे, चार वाई स्क्वायर एक्स तो इसको यहाँ रखेंगे, दो x square y, x square y है, फिर सात वाई स्क्वायर एक्स माइनस के सात वाई स्क्वायर एक्स। इस तरह आपको इसको डब्बों में भर देना है, ठीक है। आगे देखिए पेज नंबर सत्ताईस कंप्लीट हो गया। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात, व्यंजक चार एक्स स्क्वायर जेड माइनस दो एक्स जेड में से माइनस के दो एक्स जेड माइनस चार एक्स स्क्वायर जेड को घटाएं। तो इस तरह आपको दोनों को बारी बारी से रखना है। पहले को रखा, दूसरा देखिए एक्स जेड के नीचे एक्स जेड लगना है और एक्स स्क्वायर जेड के नीचे एक्स स्क्वायर जेड रखना है। अब थोड़ा छोड़ कर लाइन खींचनी है और क्या होगा, घटाएंगे तब नीचे के चिन्ह बदल जाते हैं, यानी कि माइनस का प्लस हो जाएगा। तो ये एक प्लस का है, एक माइनस का है, तो ये कट जाएगा, यानी इसका मान जीरो हो जाएगा। फिर बचेगा प्लस चार चार आठ एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर जेड का जेड, ये उत्तर आ जाएगा आपका माइनस प्लस के आठ एक्स स्क्वायर जेड। आठवां सवाल देखिए, व्यंजक है माइनस के तीन x square y z square में बताइए एक्स स्क्वायर का गुणांक। एक्स स्क्वायर का गुणांक हो जाएगा माइनस के तीन वाई जेड स्क्वायर, फिर वाई का गुणांक हो जाएगा, वाई का गुणांक हो जाएगा माइनस के तीन एक्स स्क्वायर जेड स्क्वायर, तीन नंबर पे है माइनस तीन जेड स्क्वायर का गुणांक हो जाएगा एक्स स्क्वायर वाई।
और चौथा है x square y z square का गुणांक हो जाएगा माइनस के तीन। तो इसको देख के आपको ये भरना था, भर लिया है। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, गुणन कीजिए, दो गुणा तीन एक्स प्लस दो वाई, तो बारी बारी से गुणा करेंगे वितरण विधि से, दो गुणा तीन एक्स तो छः एक्स, दो गुणा दो वाई तो चार वाई, तो छः एक्स प्लस चार वाई इसका उत्तर लिख देना है। अगला है पी प्लस टू क्यू और थ्री पी प्लस क्यू, तो पी का गुणा तीन पी से, थ्री पी गुणा इंटू पी तो थ्री पी स्क्वायर, ठीक है। फिर पी का गुणा क्यू से तो पी क्यू, फिर टू क्यू का गुणा थ्री पी से तो तीन दूनी छः पी क्यू, और क्यू टू क्यू का क्यू से तो टू ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर, तीन दूनी छः पी क्यू, और यहाँ पर सॉरी यहाँ दो लिखना, दो क्यू स्क्वायर, यहाँ पर क्या आएगा दो क्यू स्क्वायर, ठीक है। आगे देखिए दसवां है, भाग कीजिए, तीन एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स भागित एक्स, तो इसको क्या करना है, तीन एक्स स्क्वायर को खोलना है, तीन एक्स गुणा एक्स बटे एक्स प्लस चार एक्स बटे एक्स, दोनों का बारी बारी से भाग होगा, तो यहाँ हो जाएगा एक्स एक्स कट जाएगा, ये एक्स एक्स कट जाएगा, यहाँ बचेगा तीन एक्स प्लस चार, ठीक है। दूसरा देखिए चार वाई स्क्वायर प्लस चार भागित वाई स्क्वायर प्लस एक, तो ये हो जाएगा चार वाई स्क्वायर प्लस चार भागित वाई स्क्वायर प्लस एक, तो ये क्या हो जाएगा चार प्लस चार आठ, ठीक है। आगे देखिए ग्यारहवा है एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक भागित एक्स प्लस एक को हल कीजिए। अब इसको कैसे हल करना है देखिए, इसको गुणनखंड करके हल करना होगा, इसके गुणनखंड करना है एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक के, तो ये जगह x square plus x plus x plus एक, यानी कि दो एक्स के को गुणा कर टुकड़े करने हैं, जैसे गुणा करें तो एक आए, जोड़े घटाए तो दो आए, तो अपन क्या करेंगे एक एकम एक होगा और तो कोई संख्या रहती नहीं है, तो एक्स स्क्वायर प्लस एक एक्स प्लस एक एक्स प्लस एक भागित ये पीछे वाला तो भाग में रह जाएगा। आगे देखिए एक्स कॉमन ले जाएंगे, एक्स प्लस एक, एक कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस एक, ये गुणनखंड क्या हो जाएंगे यहाँ के गुणनखंड इसके हो जाएंगे एक्स प्लस एक एक्स प्लस एक, फिर भागित एक्स प्लस एक हो जाएगा, तो ये भाग हो जाएगा तो बचेगा एक्स प्लस एक हमारा उत्तर, ठीक है, एक्स प्लस एक हमारा उत्तर बचता है। आगे देखिए बारहवां सवाल है, पहला है बारहवें का एक सौ दो गुणा नौ अट्ठानवे, तो उचित सर्वसमिका का उपयोग करना है, फिर इसको हल ज्ञात करना है। तो क्या हो जाएगा, एक सौ दो को मैं क्या लिख सकती हूँ सौ प्लस दो, और अट्ठानवे को लिख सकती हूँ सौ माइनस दो, यानी कि क्या करेंगे ए प्लस बी और ए माइनस बी से a square minus b square, ठीक है। तो सौ का स्क्वायर, ए क्या है हमारा सौ, और ये ए और ये बी है, तो सौ का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर, सौ का स्क्वायर क्या हो गया, सौ का स्क्वायर सौ गुणा सौ, यानी कि दस हज़ार माइनस दो का स्क्वायर चार, दस हज़ार में से चार गए तो नाइन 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 सिक्स आपका उत्तर आ जाएगा, नाइन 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 सिक्स।
दूसरा देखिए 204 का स्क्वायर माइनस छन्नू का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा A square minus B square. इस पूरे को अपन को ए मानना है, अब यहाँ 200 प्लस चार नहीं करना है, इस पूरे को ए मानना है, इसको पूरे को बी मानना है, क्योंकि यहाँ स्क्वायर लगा हुआ है। A square minus B square हो जाएगा A plus B A minus B, तो 204 प्लस छन्नू और 204 माइनस छन्नू, तो ये हो जाएगा 204 प्लस छन्नू 300 और 204 माइनस छन्नू हो जाएगा 108, तो 300 का 108 में गुणा करेंगे तो बत्तीस चार सौ, यानी कि बत्तीस हज़ार चार सौ उत्तर आ जाएगा। आगे देखिए तीसरा है 105 का स्क्वायर। 105 को हम क्या लिख सकते हैं, 100 प्लस पाँच, तो 100 प्लस पाँच का स्क्वायर, ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाना है। देखिए मैंने लिख रखा A square plus two A B plus B square, तो यहाँ हो जाएगा ए स्क्वायर क्या, ए क्या है, तो ए सौ है और बी पाँच है, तो ए का स्क्वायर सौ का स्क्वायर प्लस दो गुणा सौ गुणा पाँच प्लस पाँच का स्क्वायर, तो सौ का स्क्वायर क्या होगा दस हज़ार, फिर सौ गुणा देखिए पाँच दूनी करिए दस और दस गुणा सौ करेंगे तो हज़ार आ जाएगा, ठीक है, और पाँच का स्क्वायर पच्चीस, तो ये हो जाएगा दस हज़ार प्लस हज़ार प्लस पच्चीस, तो ग्यारह हज़ार पच्चीस, ग्यारह हज़ार पच्चीस उत्तर आ जाएगा। चौथा देखिए अट्ठानवे का स्क्वायर, इसको भी ऐसे ही करना है। अब यहाँ माइनस है तो सौ में से दो गए तो अट्ठानवे होते, तो सौ माइनस दो का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा ए माइनस बी का whole square, A square minus two A B plus B square, तो ए क्या है और बी क्या है, देखिए ए सौ और बी दो, तो सौ स्क्वायर माइनस दो गुणा सौ गुणा दो प्लस दो का स्क्वायर, तो सौ का स्क्वायर दस हज़ार माइनस, अब देखिए सौ का गुणा दो में करें फिर दो में करें, या तो ऐसे करें या दो का गुणा दो में करें, दो दूनी चार और चार गुणे सौ चार सौ और दो दूनी चार, तो ये हो जाएगा दस हज़ार में से चार सौ घटाने और चार जोड़ने हैं, तो ये आ जाएगा नौ हज़ार छः सौ चार हमारा उत्तर। ठीक है, तो आपको इसको कर लेना है अपनी वर्कशीट में, शिक्षक के प्रतिपुष्टि हस्ताक्षर हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए ये हमारा आकलन प्रपत्र पूरा हो जाता है। अब मैं आपके लिए इतना, इतनी हेल्प कर रही हूँ तो आप मेरे लिए एक लाइक तो कर ही सकते हैं, तो लाइक कर लीजिए वीडियो को, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर सकें तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।